नमस्कार, TV9 डिजिटल में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा। और जी हां, आज हम बात करेंगे पंजाब की। चुनाव हो रहे हैं पंजाब में, मणिपुर में, गोवा में, उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, लेकिन पंजाब की जो राजनीति है वो कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है। और इस राजनीति की सबसे खास बात यह है कि इस में ना केवल जो लड़ाई है यूपी की तरह दो पार्टियों के बीच में नहीं है, इसमें एक अकाली दल बसपा का ब्लॉक है, कांग्रेस का ब्लॉक है, फिर भारतीय जनता पार्टी amarinder singh है, और सबसे ज़्यादा जो खबर आप है और सबसे ज़्यादा जो खबरें निकलती हैं वो कांग्रेस पार्टी की तरफ से आ रही है। और आज हम चर्चा करेंगे चन्नी और सिद्धू की, उस पर होंगे मेरे सहयोगी ब्रजेश पांडे। और मैं आपको पहले बता दूं कि चर्चा क्यों की जा रही है। चर्चा इसलिए की जा रही है कि जो पंजाब की पॉलिटिक्स है, जिस तरह से हरियाणा की पॉलिटिक्स है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स है, जाटों का काफ़ी रसूख रहता है। ऐसा नहीं कि जाट पचास प्रतिशत हैं, वो भी हैं, नॉन जाट्स भी हैं, लेकिन कहते हैं ना कि जाट कम होने पे भी ज़्यादा डोमिनेट करते हैं इलेक्टोरल पॉलिटिक्स को। लेकिन अभी खबर ये आ रही है कि जो इंटरनल सर्वेज हुए हैं कांग्रेस पार्टी के, जो इंटरनल असेसमेंट हुआ है, कहीं ना कहीं चन्नी आगे निकल गए हैं, ना केवल सर्वे में बल्कि जो राजनीतिक आंकलन होता है नेताओं का कि भाई वही हमारे चीफ मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट होने चाहिए। तो ब्रजेश, पहले बताइए दो चीजें, एक तो सर्वे और एक आकलन। तो एक आकलन समझाइए कि ये आकलनों में चन्नी आगे क्यों हो गए।
देखिए, दो चीज़ है। चन्नी एक एक अप्रत्याशित कैंडिडेट के तौर पे आए और जब चन्नी आए तो बहुत सारे लोगों को ये यकीन नहीं था कि चन्नी मुख्यमंत्री बनेंगे और मुख्यमंत्री बनने की तो छोड़िए, चन्नी किसी भी रूप में एक क्रेडिबल फेस है, क्रेडिबल ऑल्टरनेटिव के तौर पे उभरेंगे। लेकिन जिस तरह से चन्नी आए और जिस तरह से उन्होंने बतौर मुख्यमंत्री व्यवहार करना चालू किया, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं like a duck takes to water, मतलब जैसे वो इसी काम के लिए बने थे, और तमाम तरह की कॉन्ट्रोवर्सी, तमाम तरह के आरोप प्रत्यारोप के बीच में वो एकदम कुशल राजनीति की, की तरह नेविगेट करते चले आए। दूसरा, उनकी जो कास्ट है, उसके चलते आपको याद होगा राहुल गांधी ने कहा कि कैसे पहली बार एक दलित मुख्यमंत्री पंजाब को कांग्रेस पार्टी दे रही है। और जिस तरह से सिद्धू का, सिद्धू को लेकर बहुत लोगों को लगना था कि सिद्धू बड़ी स्पीड से भाग रहे हैं और सिद्धू केवल अपने ही, अपने ही बारे में सोच रहे हैं, उनका खुद का स्वार्थ ही सर्वोच्च है और वो बाकी पूरी पार्टी को कॉन्फिडेंस में नहीं ले रहे हैं। इसके चलते सिद्धू को लेकर उनके ही ग्रुप के कई लोगों में उनको लेकर खटास उत्पन्न हुई। कल राहुल गांधी ने स्टेटमेंट दिया कि जैसे आम आदमी पार्टी की तर्ज पे, आम आदमी पार्टी का नाम नहीं लिया लेकिन उसी के तर्ज पर उन्होंने कहा कि इस बार हमारे भी मुख्यमंत्री कैंडिडेट को जनता चुनेगी, हमारे पार्टी के लोग चुनेंगे। और जैसा सुनने में आ रहा है, जैसा आपने कहा कि चन्नी इस वक्त फ्रंट रनर के तौर पर हैं और वो नवजोत सिंह सिद्धू से आगे बताए जा रहे हैं।
मैं इसी पे एक चीज सोच रहा था ब्रजेश कि आम आदमी पार्टी ने एक तरीका अपनाया था फ़ोन कॉल्स का तरीका अपनाया था और वह ये था कि भाई उनकी पार्टी को लीड कौन करेगा और चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट कौन होगा। लेकिन इसमें मोटी बात जो मुझे अब यहाँ समझनी है वो ये है कि कांग्रेस पार्टी अब कर नहीं सकती है जैसे फ़ोन कॉल करके कि भाई कौन होगा, क्योंकि इलेक्शन के बीच में आप कर देंगे तो दो फाड़ हो जाएगी पार्टी की। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कॉपी करने की कोशिश है। लेकिन मोटी बात फिर भी है ब्रजेश कि ये फैसला हुआ है कि भाई पब्लिक सेंटिमेंट, जो पार्टी वर्कर का सेंटिमेंट है उसे लिया जाएगा। लेकिन आप एक चीज़ बताइए, ये वायबल है क्योंकि आपने देखा होगा कि किस तरीके से आ, खट्टर के लिए भी मुश्किलें पैदा हुई, जो एंटी जो जो जाट सेंटिमेंट था वो उनके खिलाफ कंसोलिडेट हुआ, तो कांग्रेस को भी क्या खतरा उठाना पड़ सकता है आपके हिसाब से?
देखिए देखिए खट्टर वाला केस यहाँ पे लागू नहीं होता। यहाँ पर बेसिकली जो खतरा उत्पन्न हो रहा है वो पार्टी आला कमान के द्वारा जो डिथरिंग की जा रही है, यानी सही समय पे निर्णय न लेना, उसकी वजह से हो रहा है। जब चन्नी को इन्होंने बनाया तो उन्होंने कहा कि हमने पंजाब को एक दलित मुख्यमंत्री दिया और एक ये मैसेजिंग करने की कोशिश की, क्योंकि न्यूमेरिकली चन्नी जिस बिरादरी से आते हैं वो पचास परसेंट से ज़्यादा है और और यदि ये कांग्रेस का दांव सही बैठता है तो पंजाब में आने से उन्हें कोई नहीं रोक सकता। लेकिन जो दूसरी तरफ लगातार सिद्धू अपने आप को असर्ट करते जा रहे थे कि नहीं, अब चन्नी अभी मेकशिफ्ट अरेंजमेंट है और मैं मैं ही होऊंगा असली chief ministerial candidate. Basically Congress अपने लिए आगे भविष्य में समस्या खड़ी करने जा रही थी और यही देखने को मिला कि जब कल दोनों पक्षों की तरफ से यह दबाव डाला गया कि आपको मुख्यमंत्री पद या कौन बनेगा मुख्यमंत्री यदि कांग्रेस जीतती है, इसको लेकर काफी प्रेशर बना और अब कांग्रेस के सामने स्थिति यह आ गई कि चुनाव बीस तारीख को है और अब उन्हें एक निर्णय लेना पड़ेगा कि क्या वो चन्नी होगा या वो नवजोत सिंह सिद्धू होंगे, क्योंकि यदि चन्नी को हटाकर सिद्धू को बनाते हैं तो लोगों का कहना होगा कि ये दलित दलित चीफ मिनिस्टर का पूरा जो प्लैंक है ये केवल कॉस्मेटिक है और कांग्रेस बेवकूफ बनाने की राजनीति कर रही थी और एक धड़ा उनसे अलग होने अलग होगा जिसमें आम आदमी पार्टी को फायदा होगा। और यदि वो सिद्धू को हटाते हैं तो हमने देखा है सिद्धू काफी वोकल हैं और वो कांग्रेस आला कमान को ठीक ठाक एम्बेरस कर सकते हैं। कितना नुकसान पहुंचाएंगे ये देखना बाकी है, लेकिन डेफिनेटली चुनाव के एकदम इतने करीब बहुत एम्बेरस कर सकते हैं।
ब्रजेश, कहते हैं ना कि आपको जो कास्ट की पॉलिटिक्स होती है वो एक जगह तक पहुंचा सकती है, लेकिन अगर मैं बोलूं बिसाइड्स द कास्ट, अगर उसको मैं हटा दूं तो आपके हिसाब से वो जो कहते हैं ना व्यवहार, काम करने का तरीका, लोगों के साथ काम करने का तरीका, क्या मतलब वो क्या चीजें हैं जिसपे चन्नी सिद्धू के ऊपर स्कोर कर गए?
देखिए, चन्नी चन्नी जो सिद्धू के ऊपर स्कोर कर रहे हैं और सिद्धू से पहले जो कैप्टन जब मुख्यमंत्री आए थे तो उनका जो डायरेक्ट कंपटीशन था वो था कैप्टन के साथ। जो कैप्टन थे वो कंप्लीटली इनएक्सेसिबल थे। लोगों का कहना था कैप्टन से मिलने से पहले आपको पचास लोगों से मिलना पड़ता है और कैप्टन तक तब भी आप नहीं पहुंच सकते। तो जो सबसे पहली चीज जो जिसे पंजाब की पॉलिटिक्स में कहा गया like a breath of fresh air, कि वो थी चरणजीत सिंह चन्नी की एक्सेसिबिलिटी। चन्नी कहीं भी जा रहे हो, यदि उन्हें कुछ दिखा वो रुक गए, उतर गए, लोगों से बात की। वो जो टिपिकल परफेक्ट 24 कैरेट टीवी के लिए बना चीफ मिनिस्टर जो होता है, और उसके अलावा जिस तरह से वो जो एक्सेसिबिलिटी उन्होंने दिखाई वो वो पंजाब के लोगों के लिए काफ़ी नहीं थी। और यहाँ माना गया कि जिस तरह या नवजोत सिंह सिद्धू है कि अपनी बात सुननी है या कैप्टन है जिनके पास एक्सेसिबिलिटी ऑलमोस्ट न के बराबर थी, वहाँ चरणजीत सिंह चन्नी काफ़ी डिफरेंट नजर आए। इसके अलावा जिस तरह से आप देखिए जब से चन्नी मुख्यमंत्री बने कई कंट्रोवर्सी हुई, जैसे प्रधानमंत्री की सिक्योरिटी के लेकर कंट्रोवर्सी हुई, कोई और नॉर्मल नेता होता तो वो जिस तरह के बयान देता चीज़ें और उलझ जाती, लेकिन चन्नी ने जिस तरह से बिहेव किया, फट से माफी मांग ली, कहा मैं बगलामुखी का जाप करवा दूंगा, और मतलब जैसा आप वो जो एकदम typical made for TV kind of personality.
फट से माफी मांग ली और बात भी कह दी, बिल्कुल।
तो भाजपा इस पूरे प्रकरण को जिसको तूल देने के लिए थी, आपको याद होगा भाजपा के सारे मुख्यमंत्री अपने अपने मंदिरों में गए, प्रधानमंत्री की लंबी उम्र के लिए दुआएं मांगी, लेकिन ये दो दिन से ज्यादा नहीं चल पाया।
और सेंस ऑफ ह्यूमर में भी बताइए चन्नी के,
और सेंस ऑफ ह्यूमर में भी चन्नी एकदम आगे कि भाई अरे आपको जनता से क्या खतरा है। तो चन्नी जो पर्सनालिटी निभर के आई वो बड़ी बहुत ही इंडियरिंग पर्सनालिटी उभर के आई। और इसके मुकाबले जैसे अभी तक सिद्धू का था कि सिद्धू को साफ दिख रहा था और उनके साथ के लोगों ने, चाहे राजा वॉरियर हो चाहे प्रगट सिंह, सबने कहा कि ये बस अपनी ही महत्वाकांक्षा से ड्रिवन है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि इनके साथ लोग चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। और बार बार जो आला कमान को धमकी देने वाला जो अंदाज होता है ना, वो एक लिमिट के बाद चलता नहीं फिर।
क्या मैं कहूं, मैं ऐसे फ्रेज करता हूं कि अगर आप देखें दुनिया में कोई आउटसाइडर को अगर अकोमोडेट किया जाता है सत्ता के शीर्ष पे, तो एक चीज़ हमेशा ध्यान, एक चीज़ गलती, मैं गलती शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ, वो लोग जो करते हैं गलती करते हैं, उनको लगता है इससे थ्रेट नहीं है बिल्कुल।
हाँ।
और मैं तो एक दो उदाहरण <laughs> आपको देता हूँ, जैसे इंदिरा गांधी को जब लगा बनाया प्रधानमंत्री, तो सो कॉल्ड कांग्रेस थी, बोले कंट्रोल कर लेंगे, गूंगी गुड़िया है।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, गूंगी गुड़िया है, कुछ बोल नहीं सकती।
तो कई सारे लोग बन जाते हैं इस तरीके से प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, मुख्यमंत्री, लेकिन जब वो बनते हैं, जैसे नरसिम्हा राव भी जब बनते हैं तो अपने ही करते, तो आपको लगता है कि जो एक नॉन थ्रेटनिंग अपील है चन्नी की, वो
वो वो सिर्फ 24 घंटे में हवा हो गई। वो वो जो नॉन थ्रेटनिंग अपील है चन्नी की, वो 24 से 48 घंटे में हवा हो गई। आपने शुरू में देखा होगा जिस तरह से नवजोत सिंह सिद्धू ने असर्ट करने की कोशिश की कि ये मेकशिफ्ट अरेंजमेंट है, चन्नी का हाथ पकड़ के ले जाना, सामने रहना, हर चीज़ों का जवाब खुद देना, लेकिन अड़तालीस घंटे के अंदर सिद्धू को समझ में आ गया कि ये खेल उतनी आसानी से नहीं होगा जितनी आसानी से उन्होंने समझा था। चरणजीत सिंह चन्नी खुद में एक एकदम सामने आ गए और एक, एक लीडर की तरह सामने आए। और आज आप ये सोचिए कि यदि आज नवजोत सिंह सिद्धू की जगह कांग्रेस ये अनाउंस करती है कि हम चरणजीत सिंह चन्नी के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे, तो किसी को किसी प्रकार का डिस्कम्फिचर नहीं होगा। ये अपने आप में चरणजीत सिंह चन्नी की पर्सनालिटी के लिए एक बहुत ही बड़ा वैलिडेशन है। आप सोचिए कि दो ढाई तीन महीने पहले कोई चरण सिंह चन्नी को मतलब पंजाब के बाहर उस तरह से नहीं जानता था, नेशनल पर्सपेक्टिव नहीं जानता था।
हाँ कोई नेशनल उस पर नहीं जानता था।
आज की डेट में he has emerged as a best front runner की मतलब पंजाब के केस को आप ले लें तो सिद्धू से वो सिद्धू को तो वो अड़तालीस घंटे में समझ में आ गया था। इसलिए सिद्धू ने बार बार ये कहने की कोशिश की कि देखिए आला कमान जानता है कि किसे मुख्यमंत्री बनना है नहीं बनना है, लेकिन अब आला कमान के लिए भी इतना आसान नहीं होगा चरणजीत सिंह चन्नी को हटाना। चन्नी को हटाकर आला कमान आत्मघाती कदम ही उठाएगा।
तो मुझे मैं ये चीज़ इसमें मेरे दिमाग में आती है क्योंकि जब आपने बोला amarinder singh वाला प्रकरण था, तो कईयों बार सिद्धू ने प्रियंका गांधी, sonia gandhi और राहुल गांधी को एम्बेरस किया।
बिल्कुल बिल्कुल
कहने का मतलब है कई बार ये लोग नाराज हो गए, मिलने नहीं गए। उसके बाद सिद्धू ने वो किया जो वो करना चाह रहे थे, जैसे आपने जिक्र किया, जो मन किया किया।
बिल्कुल।
लेकिन चन्नी जब उभरे तो एक वो नेशनल माइंड जिसे कहते हैं माइंड में कि भाई एक दलित को जगह दी गई, और उसके बाद जैसे आपने बताया व्यवहार, सेंस ऑफ ह्यूमर, वो सारी चीज़ें होंगी। मैं ये समझना चाह रहा हूं कि अब जो चन्नी के एलिवेशन की बात हो रही है, जैसे आपने बताया कि आंकलन और जो सर्वे हुए हैं उससे क्या चुनाव पे फर्क पड़ेगा? क्योंकि जिसे कहते हैं ना कि Jat constitutes they punch above their weight, they punch above their you know actual demographic weight, तो आपको लगता है कि वहां से टकराव होगा या वो uh, सीमित है?
देखिए, दिक्कत इस वक्त सिर्फ ये है कि चुनाव बहुत नज़दीक है, चुनाव बहुत नज़दीक है।
अच्छा,
यदि ये एक महीने पहले कहा होता, जैसे बहुत लोगों का ये मानना था, कांग्रेस में कई लोगों ने कहा ऑफ रिकॉर्ड कि यदि जिस वक्त सिद्धू लगातार आला कमान को एम्बेरस कर रहे थे, यदि इन्हें चन्नी के सही पोटेंशियल का आइडिया होता और ये सिद्धू को बाहर का रास्ता दिखा देते तो शायद ये स्थिति आज आती नहीं। तो इन लोगों का कहना है कि यदि ये स्थिति को आप, अब चुनाव एकदम नज़दीक है तो चुनाव में कोई इस तरह का निर्णय ले लेना चाहिए, लेकिन अब यदि ये चन्नी को हटाते हैं और सिद्धू को अकोमोडेट करते हैं, क्योंकि सिद्धू ज़्यादा वॉइस ऑफ है, सिद्धू ज़्यादा मतलब दमदार तरीके से अपनी बात रख रहे हैं, लेकिन न्यूमेरिकली मुझे लगता है चन्नी को एडवांटेज है, Sidhu beyond a point damage नहीं कर सकते। सिद्धू को ऐसा ऐसा बहुत असंभव होता है कि राजनीति में आप एक, एक राज्य के प्रभारी हैं, आपने मुख्यमंत्री हटाने के लिए अपनी बात रखी, फिर कहा डीजीपी हमारा होगा, फिर कहा मजीठिया के खिलाफ केस होगा, मतलब हर चीज आपके हिसाब से चले, ऐसा राजनीति में बहुत ही कम होता है।
आपको क्या लगता है कि जो चन्नी की पॉलिटिक्स है या चन्नी के अराउंड जो कांग्रेस पॉलिटिक्स कर रही है, उसका असर पंजाब के बाहर भी हुआ है?
भाई पंजाब के बाहर हुआ नहीं है, लेकिन पंजाब के बाहर हो सकता है। भाई दलित एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, आप इसका स्टेट इफेक्ट यदि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस ने पहले से मेहनत की होती काफ़ी समय से, यदि ये जो काम आज हो रहा है ये दो तीन साल पहले से होता और लग रही होती, तो डेफिनेटली दलित पार्टी को कांग्रेस अपील कर सकती, दलित वोट बैंक को कांग्रेस अपील कर सकती थी कि भाई हमें दलित को मुख्यमंत्री बनाने में भी कोई गुरेज नहीं है। और आज नहीं होता तो कम से कम आज से दो तीन साल के अंदर ये वर्क इन प्रोग्रेस डेफिनेटली होता। तो एक बना के कांग्रेस एक इलेक्टोरली तो बिल्कुल सही मैसेज देने की कोशिश कर रही है।
क्या अब ये क्या मेरा उदाहरण सही है बताइए? जब दो हज़ार चौदह में कांग्रेस हारी थी तो दो तीन चीज़ें थी कि भाई हरियाणा में तो मुख्यमंत्री जाट ही होगा, अगर झारखंड में होगा तो मुख्यमंत्री हम ट्राइबल बनाएंगे, और महाराष्ट्र में होगा तो मराठा होगा। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई तो एक ब्राह्मण बना मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का तीन परसेंट, नॉन ट्राइबल बना झारखंड में, और पंजाबी खत्री बन गया हरियाणा में।
बिल्कुल।
तो आपको लगता है कि चन्नी की जो पॉलिटिक्स की जा रही है वो उसी प्रकार से गेम चेंजर है?
देखिए देखिए वहां पर दूसरा खेल था, वहां पे था कि आपने आप चुनाव लड़े, आपने चुनाव जीता, चुनाव जीतने के बाद आपने कोल्ड अरिथमेटिक की कि भाई जाट हैं तो जाट कितने हैं, कि जाट 10 परसेंट है तो जाट का इन्फ्लुएंस कितना होगा, जाट 20 परसेंट है तो जाट का इन्फ्लुएंस कितना होगा। बीजेपी ने कोल्ड अरिथमेटिक की और पाया कि यदि हम जाट को हटा दें, यदि जाट वोट बैंक हमसे नाराज भी होगा, आपने देखा होगा उस टाइम एजिटेशन चला था, जाट वोट बैंक हमसे नाराज होगा तो एक जो काउंटर जाट कंसोलिडेशन होगा उसका फायदा हमें मिलेगा। और यही वजह थी कि दोबारा भी जब जैसा लगा कि बीजेपी एकदम साफ हो जाएगी, उसके बावजूद वो जीत गए।
हम्म।
उसमें खुद राज्य सरकार के का, का कंट्रीब्यूशन था जो सीटें काफी कमाई, लेकिन जो कोल्ड कैलकुलेशन था बीजेपी का वो एकदम सही था। उनका कहना था कि कोई जात इतनी सेंट्रिक नहीं हो सकती कि वो बीस परसेंट या पंद्रह परसेंट पे रहे और पूरे राज्य के उसको लाए।
करेक्ट।
देखिए बिहेवियरल पॉलिटिक्स में होता है कि आप दमदार आदमी हैं, आप रसूखदार आदमी, आपका ताकत है, पैसा है, कि
मैं बस यही पूछना चाह रहा था आपसे कि ये जो बिहेवियरल, हाँ मैं ये यही शब्द है कि यही बिहेवियरल पॉलिटिक्स बदल रही है पंजाब में,
उसमें आप क्या, उसमें आप उसमें उस उसमें हाँ उसमें क्या करते हैं आप कि जैसे मान लीजिए आप अपने एरिया के रसूखदार हैं तो आप अपना वोट तो डालने गए, आप आपके साथ साथ दस जो आपके खेत खलिहान में काम करते हैं आपने उनको भी बोला वोट डाल के आ जाओ, तो एक वो रहता है कि आप एक आदमी है लेकिन आप चार आदमी से वोट डलवाते हैं, लेकिन वो कितना इफेक्टिव होगा और कितना ग्राउंड पे होगा ये अभी कह पाना मुश्किल है।
क्योंकि ये ये शब्द बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिहेवियरल पॉलिटिक्स। ये इससे क्या पंजाब की बिहेवियरल पॉलिटिक्स पर असर पड़ रहा है?
देखिए बिल्कुल, देखिए बिहेवियरल पॉलिटिक्स में आप ऐसे समझिए कि यदि चन्नी को लेकर ये चुनाव लड़ते हैं तो न्यूमेरिकली वो बहुत स्ट्रांग होंगे, तो कांग्रेस को न्यूमेरिक्स की बहुत ज्यादा चिंता नहीं करनी और ऐसा भी सोचना कि सारे जाट चले जाएंगे यदि सिद्धू चले गए या सिद्धू अनडिस्प्यूटेड किंग है। भाई आप सिंपल छह महीने पहले की देखिए ना या आठ महीने पहले की देखिए, तो क्या सिद्धू अनडिस्प्यूटेड अनक्वेश्चनेबल लीडर थे? नहीं थे। तब लोग कहते थे कि कैप्टन amarinder singh को हटा दिया तो कांग्रेस आत्मघाती करेगी, कांग्रेस तबाह हो जाएगी, कांग्रेस टूट जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
मुझे लगता है कि ये जो कंक्लूडिंग वर्ड है, ये बिहेवियरल पॉलिटिक्स, ये बहुत बढ़िया है।
तो
और मैं, मैं इसको ऐसे इंटरप्रेट करता हूँ कि एज अ होस्ट इस प्रोग्राम का कि कई बार होता है आप मान के चलते हैं भाई यही दो जातियों से बनेंगे, ये ये तीन ही समीकरण होंगे, लेकिन समीकरण टूट जाते हैं।
बिल्कुल।
जैसे आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस का समीकरण तोड़ दिया, समीकरण उभर के आ जाते हैं, जैसे जगनमोहन रेड्डी मुख्यमंत्री बन गए और लोगों की कमबैक भी होती है पॉलिटिक्स में। आप देखिए दो चुनाव हारी डीएमके बैक टू बैक, लेकिन फिर भी वो सत्ता में आ गए। और यहाँ कल्पना नहीं की जा सकती भाई कैसे हो सकता है, जट सिख को कैसे हटाया सकता, नहीं भाई क्यों नहीं हो सकता, एक दलित के अराउंड भी पॉलिटिक्स हो सकती है। तो ये जो बिहेवियरल पॉलिटिक्स की बात बोली ब्रजेश ने, वो एकदम सही, एकदम सही है कि कहीं ना कहीं चन्नी को केवल कास्ट के एंगल से मत देखिए, एक नई तरह की बिहेवियरल पॉलिटिक्स डेवलप हो रही है। अब कांग्रेस पार्टी कितना खुद कन्विक्शन के साथ उसे आगे ले जा सकती है वो कांग्रेस जाने, लेकिन मोटा मोटी बात है कि जो आंकलन हुआ है कांग्रेस पार्टी में, जिस तरह के इंटरनल सर्वेज हुए हैं, उसमें कहीं ना कहीं इन लोगों ने मन बना लिया है, जैसे ब्रजेश बता रहे थे कि चन्नी ही होंगे मुख्यमंत्री के दावेदार, क्योंकि चुनाव उन्हीं के कंधों पर जीता जा सकता है। तो आप देख रहे थे हमारी ये खास पेशकश कि किस तरीके से और क्यों चन्नी नवजोत सिंह सिद्धू से निकले आगे। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें TV9 डिजिटल।